हेलो my dear friends, आज हम बनाएँगे लड्डू। पहले हमने नारियल लिया है, इसको छोटे छोटे टुकड़ों में हम काट लेंगे। इस तरह से तैयार हो गया है। इसके बाद हम गोंद, काजू, छोटी इलायची, मखाने, बादाम और सभी dryfruits ले लेंगे। ये कढ़ाई में थोड़ा घी डालना है। घी इसमें बहुत लगता है, उसके हिसाब से तैयार रहिए। घी में पूरे जो भी गोंद थी इसको फ्राई करना है। सारी गोंद हम फ्राई कर लेंगे। यहाँ पर ये मैंने पूरा गोंद फ्राई कर लिया है। इसके बाद बादाम डालेंगे। सारे बादाम एक साथ डाल देते हैं। ये लगभग हाफ के जी बादाम है। बादाम को हम निकाल लेते हैं। इसके बाद यहाँ पर हम दूसरा ड्राई फ्रूट फ्राई करेंगे। घी चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। इसी में अब हम नारियल को भी थोड़ा फ्राई कर लेते हैं। अब यहाँ जब तक नारियल भुन रहा है तब तक हम अपनी गोंद को मिक्सी में पीस लेंगे। सारे ड्राई फ्रूट हमको पीसने हैं। यहाँ पर ये गोंद पीस गई है, थोड़ा लिक्विड हो जाएगा पर कोई भी दिक्कत नहीं है। यहाँ पर मैंने निकाल लिया है पूरा कोकोनट। ये काजू फ्राई कर रही हूँ। इसके बाद इसको भी हम हल्का ब्राउन होने देंगे काजू को। तब तक मैं यहाँ पर बादाम को भी पीस लेती हूँ, क्योंकि बादाम भी अब ठंडा हो गया है। यहाँ पर बादाम भी पूरा ड्राई पीस गया है। ये देखिए पाउडर हो गया है पूरा। अब उसी बर्तन में हम बादाम को भी डाल देंगे। कोकोनट को भी पीस लिया है। ये देखिए कोकोनट को थोड़ा सा दरदरा पीसते हैं, इससे थोड़ा अच्छा टेस्ट आता है खाने में। अब यहाँ पर काजू निकाल लेती हूँ मैं, क्योंकि ये हो गया है ब्राउन। ये लड्डू bacchon ki sehat के लिए बहुत अच्छे रहते हैं, दिमाग भी तेज करते हैं। अब इसको निकालने के बाद हमें ठंडा होने के लिए रखना पड़ेगा। गरम-गरम कोई भी ड्राई फ्रूट नहीं पीसना है। यहाँ पर मैं वॉलनट डाल देती हूँ। ये भी लगभग आधा केजी हैं, चाहें तो आप कम कर सकते हैं, लेकिन bacchon के लिए ये अच्छा होता है इसलिए मैं थोड़ा ज़्यादा ही डालती हूँ। यहाँ पर ये सारे जितने भी हमने ड्राई फ्रूट पीसे थे सारे अच्छे से मिक्स करते जाइए। वॉलनट को भी निकाल लिया है, देखिए। अब हम इसमें उसी वाले घी में मखाने डालेंगे। अगर घी कम पड़ता जाता है तो आप बार-बार दो-दो चार-चार चम्मच डालते जाइए। एक साथ पूरा घी नहीं डालना है क्योंकि ड्राई फ्रूट काफ़ी घी पी लेते हैं। हम घी को बाद में यूज़ करेंगे।
और मखाने में तो थोड़ा ही घी डाल करके ड्राई रोस्ट जैसा करना है। ये लड्डू बनाने में थोड़ा समय लगता है। पहले आप थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में हंड्रेड हंड्रेड ग्राम ले करके ट्राई कर सकते हैं। जब आपको अच्छी तरह से बनाना आ जाए तो आप फिर से ज़्यादा क्वांटिटी में बना सकते हैं। यहाँ पर ये मैंने काजू भी पीस लिया है। इसके बाद इसको भी मैं मिक्स कर दूँगी, जो मेरा पूरा ड्राई फ्रूट का पाउडर था उसी में। ये देखिए। अब यहाँ पर वॉलनट जो है, अखरोट, उसको भी हम पीस लेंगे। ये भी अच्छा ब्राउन हो गया था। यहाँ पर ये भी पीस लिया है, इसे भी हम मिला देंगे। अब हमारा ये मखाने भी हो गए। देखिए, इस तरह से हल्का ब्राउन करना है और इसको भी ठंडा होने के बाद मिक्सर में पीस लेना है। यहाँ पर पूरा ड्राई फ्रूट हमको मिक्सी में पीसना है, जिससे बच्चे खाने में कुछ भी निकाल नहीं पाएँगे, नहीं तो लड्डू में कुछ भी दांत में आता है तो वो लोग निकाल देते हैं। अब पिसा हुआ सारा ड्राई फ्रूट अच्छे से मिक्स कर लीजिए। ये लड्डू आप तीन से चार महीने के लिए भी स्टोर कर सकते हैं। कुछ भी इसमें ख़राब नहीं होता है और ये हमारे और हमारे बच्चों के लिए बहुत हेल्दी है। अब यहाँ पर मैंने छोटी इलायची जो होती है वो मिक्सी में छोटे वाले जार में पीस ली है। ये पूरा पाउडर बन गया है। इसको भी हम लगभग एक से डेढ़ चम्मच उसी पाउडर में डाल देंगे। अब हमको आटा भूनना है। आटे हम दो तरह के लेंगे। एक हम मल्टीग्रेन आटा लेंगे, लगभग चार कटोरी, और दूसरी तरफ़ हम बेसन ले रहे हैं। ये बेसन है लगभग डेढ़ से दो कटोरी। दोनों को अलग अलग भूनना है, क्योंकि दोनों का भूनने का समय अलग अलग है। नहीं तो एक चीज़ जल जाएगी और एक कच्ची रह जाएगी। इसको अच्छी तरह मिलाते हुए हम भूनेंगे। ये आटा है, आटे में कम घी डाल करके हमको भूनना है। यहाँ पर ये बेसन लिया है, बेसन में थोड़ा थोड़ा घी डालते जाएँगे और भूनते जाएँगे। ये भूनते हुए धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा गीला होना शुरू हो गया है। यहाँ पर मैंने बेसन को भून लिया है अच्छे से। यहाँ पर आटा भी ब्राउन हो गया है। अब एक बड़े बर्तन में हम सारा आटा निकाल लेंगे। बेसन और जो हमने मल्टीग्रेन आटा लिया था, वो सारा हम इस तरह से मिक्स कर देंगे। पूरा आटा मिलाने के बाद हम घी भी तैयार रखेंगे गरम करके। ठंडा घी नहीं डालना है, थोड़ा गरम डालना है। यहाँ इलायची डाल दी है।
अभी यहाँ पर हम चीनी उपयोग नहीं करेंगे, ये है देसी खांड। ये मार्केट में इजीली मिल जाती है। इसको हमने मिक्सी में पीस लिया है। ये शुगर की तरह मीठी नहीं होती है, थोड़ी कम मीठी होती है, लेकिन हेल्थ के लिए बहुत अच्छी होती है। अब उस आटे में हम थोड़ा थोड़ा ड्राई फ्रूट डाल के मिक्स करते जाएँगे, जो हमने पूरा dryfruits का पाउडर बना लिया था। ये इस तरह से मैंने पूरा डाल दिया है धीरे धीरे करके। अब इसको अच्छे से मिला लेती हूँ। यहाँ पर हम पिसी हुई देसी खांड और डाल देते हैं। तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग हमको ये मिलाते जाना है। मिला मिला करके हमको आइडिया लग जाएगा कि कितना और पड़ेगा। मिठास के हिसाब से आप लोग और भी ज़्यादा डाल सकते हैं। थोड़ा मैंने तो कम ही डाला था। अब इसमें हम घी गरम कर कर के मिलाते जाएँगे, क्योंकि ये ड्राई है तो एकदम से पूरा घी नहीं मिलाना है। दो दो चार चार चम्मच गरम करना है कढ़ाई में और मिलाना है। अब इसके बाद और थोड़ा सा घी मिला करके और थोड़ा सा देसी खांड पाउडर मिला करके हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हाथों में घी लगा करके इस तरह से दबा दबा करके छोटे छोटे लड्डू बनाएँगे। अगर लड्डू नहीं बन रहे हैं तो आप समझ जाइए घी अभी भी कम है, तो और थोड़ा सा घी मिला दीजिए गरम करके, फिर ये आसानी से बन जाएँगे। तो यहाँ पर मैं लड्डू बना लेती हूँ। यहाँ पर ये देखिए मेरे लड्डू तैयार हो गए हैं। तो इसी तरह से छोटे-छोटे लड्डू हम तैयार कर लेंगे और इसको अपने बच्चों को रोज़ सुबह दो लड्डू दे दीजिए तो पूरे दिन बहुत एनर्जी रहेगी और ये उनकी बॉडी के लिए भी बहुत हेल्दी है। तो प्लीज़ लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.